हेलो गाइस आज मैं सुभी मायापूर के लिए निकल गई थी और घर से निकलते वक्त मैं वीडियो नहीं बना पाई व्यूकॉस बहुत ज़्यादा जिल्दी में थी सॉरी गाइस ये लॉंग वीडियो है पर मैं इसको शॉर्ट की तरह बना लिया था वीडियो को एंड तक देखना स्कीप मत करना आपको इस वीडियो में बहुत सरे इंट्रेस्टिंग देखने में देगी मेरे माँ और मैं जा रही हूँ और मेरे कुछ फैमिली मेंबर्स भी जा रहे हैं ये सामने मेरे माँ बैठे है ये देखो पॉन पहले जाएगा है इस पांसवादेकार में मेरे फैमिली मेंबर्स है लोग पाई करके चले गया है ये थोड़ा रोड का फ्यू है और रोड में इतना ट्राफिक है कि अब पुछू ही मत बहुत जाथा टाइम लग गया थे अब को अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत बूलना गाइस और भर भर के प्यार और सपोर्ट करना हम लोग मायप वह बास से जाने वाले थे हम लोग कैप से उतर के बास में उठ गए ये देखो कितना अच्छे व्यू है फिर मैंने और मेरे कजन सिस्टर ने थोड़ा समस्ती किया वास में वो और मैं एक साथ बैठी थी बहुत प्यारा है इतने ज्यादा धूल थे कि मैंने मार्क्स पैन ली चलो अब सब रोड व्यू इंजा करो मैं थब तक थोड़ा गाना सुन लेती हूं थोड़ा लेती हूं लोग को नहीं पता कि हम लोग पहुचने में इतना लेट हो जाएंगे बहुत ज़्यादा ही लेट हो गया था ट्रैपिक के वज़े से अभी टाइम साथ बच चुक है अभी भी हम लोग पहुचने अभी आपको एक ट्री दिखाऊंगी यह 500 पूराने ट्री है हम लोग मायपूर पहुचने वले हैं अगर आप बहुत ज़्यादा दुख में हो तो प्लीज इस जगे पे एक बर ट्रैफिल करके जाओ इतना पीसफुल जगे है कि आपको इतना पसंद आए कि क्या बूले हम लोगों का रूम पहले से बूख किया हुआ था और यह रूम मेरा नहीं है यह और फैमिली रिमिंबर्स के लिए रूम है फिर मैं दो थिन पिक्चर ली और यह दादा हम लोगों को काइट करके रूम में ले गए यह हमारे घर के रूम रंबर है फिर यह दादा लाइट अउन करके हमारे रूम को अच्छे से दिखाए इतने जर्णी के बाद हमने थोड़ा रेस्ट कर लिया हम लोगों का खाना पहले ही हो गया था अभी दस बज चुके हैं हमको सोना है बिकाज फिर चार बज़े उटना है फिर हम मायपूर मंदीर में जाने के लिए एक टोटो ले ली अभी सुबे के सिर्फ चार बज़ चुके हैं इतना अंदेरा है आप सब देख सकते हो मंदीर में फोन एलाव नहीं थे फिर भी हम चुरा के थोड़े बहुत क्लिफ्स ली थी सिर्फ आप लोगों के लिए यहां पर सुबे सुबे आरती हो रही थी मैं और मेरी मा मंदीर में जा रहे थे यह मैंने मंदीर के बाहर से वीडियो ली थी हम लोग थोड़े से लेट हो गई थी और मंदीर बंद हो चुके थे फिर मा और मैं थोड़ा सा फोटो उठाए बाहर से पहले हम लोग थोड़ा सा ब्रेकफस्ट कर लिया था फिर हम लोग चले रूम के लिए ये इतने सारे लोग मंदीर में जा रहे थे ये हम लोग मंदीर में प्रशत खाने के लिए पहुँच के कि आप लोग भी अगर यहां से प्रसत खाना चाते हैं तो पहले आप लोग को टिकेट करना पड़ेगा टिकेट की प्राइज साथ रुपए है कि इतना सारे लोग यहां से प्रसत खा रहे हैं पहले मैं यह बोलना भूली गया था कि यहां पर प्रसत खाने के लिए आपको थोड़े बहुत लाइन देना पड़ेगा यह दूसरा दिन था जो हम लोग फिर से मंदीर में जा रहे थे विकाज उस दिन हम लोग मंदीर में नहीं जा पाए मंदीर में फोन एलाव नहीं थे फिर भी हम चुरा के फोन ले आए फिर से गार्डने हमें रोका था फिर हम जैसे तैसे करके फोन को अंदर ले आए यहाँ पे गाना वज रहे थे और मैं साउंड नहीं दे पाए विकास कॉपी राइट आ जाएगा फिर पता नहीं मेरा तबिया थोड़ा सा ख़राव हो गया था इसलिए मैं पूरा वीडियो नहीं बना पाया हम लोग यहाँ पे दो दिन के लिए थे अभी सिफ च्छे बज़े है और हम रेडी होके निकल गए घर के लिए यह सुवे की व्यू है I hope अब लोगों को इस वीडियो पसंद आए अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक सिया सब्सक्राइब करना मत भूलना यह पास में एयरपोर्ट थे सो प्लेन इतना पास से जा रही थी पता नहीं अब लोगों कैसे दिख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा पास से जा रहा था सो व्लॉग मैं यहां पर एंट करती हूँ टेक केर और बाई बाई गाई प्लेख टेक करते होड़्यादा रहे हैं अबड़ करते हैं यह दो बहाँ है आप यह प्लेख कैसे जब है झाल व्लेख बाई अढ़ करते हैं झाल झाल